सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का welcome है Poonam Kaur Recipes में। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही शानदार सी रेसिपी लाई हूँ। तो फिर देर ना करते हुए चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। पर उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दे। चैनल पर पहली बार आया है, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, वहाँ पर क्लिक करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें ताकि आपके पास मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आ सके। तो चलिए देर ना करते हुए इसे बनाना हम शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए कच्चे आलू से बनने वाला एक बहुत ही शानदार सा नाश्ता लाई हूँ। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के कच्चे आलू ले लिए हैं। इनकी स्किन निकाल कर इन्हें एक बार धो लिया था, उसके बाद हम इन्हें ग्रेट करेंगे। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पर जो बड़ा वाला साइड होता है ना ग्रेटर का, जो सबसे बड़ा साइड होगा, हम उससे ग्रेट करेंगे, क्योंकि आज की रेसिपी में हम एक बहुत ही यूनिक सा टेस्ट चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको बड़े वाले साइड से इसे kadukas kar लेना है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे जो दोनों आलू है वो बहुत अच्छे तरीके से kadukas हो चुके हैं। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक से दो बार इसे बिल्कुल साफ पानी से धो लेंगे, क्योंकि आलू हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा स्टार्च होता है। तो आप एक से दो बार अच्छी तरह से बिल्कुल साफ पानी से इसे धो लें और उसके बाद हम इसे दो मिनट के लिए छलनी में रख देंगे। ऐसा करने से क्या होगा, जितना भी इसका एक्सेस Water होगा ना वो सारा निकल जाएगा और एकदम अच्छे से हमें आलू के लच्छे मिलेंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने यहाँ पर एक बड़ा सा बाउल ले लिया है और इसमें हम ये सारे आलू के लच्छे ऐड कर देंगे। इसी के साथ में हम यहाँ पर कुछ बेसिक चीज़ें ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर डाला है एक कप सूजी। कोई भी आप कप से मेज़रमेंट कर लीजिएगा और वो हम इसमें ऐड करेंगे। आपके पास जो भी सूजी अवेलेबल हो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और एक कप besan. दोस्तों, पहले मैं besan ऐड कर रही थी, उसी वक्त मेरा कैमरा बंद हो गया तो थोड़ा सा besan ऐड हो चुका था, इसीलिए यहाँ पे फिर मैंने आगे उसको कंटिन्यू किया है। साथ ही हमने इसमें डाला है थोड़ा सा अजवाइन। अजवाइन को हाथों से क्रश करके आपको इसमें ऐड करना है। साथ ही हम इसमें डालेंगे red chilli flakes. Chaat masala आप इसमें डेफिनेटली डालिएगा और थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में हम इसमें चाट masala ऐड करेंगे। एक तिहाई छोटा चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार एडजस्ट कर लीजिएगा। फ़िलहाल हम इसमें नमक कम डालेंगे, बाद में अगर हमें ज़रूरत लगेगी तो और ऐड कर लेंगे। अब दोस्तों, हमें यहाँ पर ऐड करने हैं दो कटोरी पानी, क्योंकि हमने एक कटोरी सूजी ले ली थी और एक कटोरी besan लिया था, तो उसी कटोरी से नाप के हम इसमें डालेंगे दो कटोरी पानी और इसे अच्छे तरीके से mix कर लेंगे। हमें यहाँ पर ऐसा मिश्रण बनाना है, ऐसा घोल बनाना है जिसमें गुठलियाँ ना हो। तो आप अच्छे तरीके से आप देख सकते हैं इस तरह से हम इसे mix कर लेंगे और आप यहाँ पर देखिए अच्छा सा जो हमारा घोल है वो बनकर तैयार हो चुका है। अब बस हमें इसे रेस्ट के लिए बिल्कुल भी नहीं रखना है। फटाफट से जैसे ही हम यहाँ पर ये घोल बनाएंगे, दूसरी ओर हम गैस पर कढ़ाई गर्म होने के लिए रख देंगे और उस कढ़ाई में हम डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच तेल।
जैसे ही हम यहाँ पर देखेंगे हमारा तेल हल्का सा गर्म हो जाएगा, फिर हम इसमें चाहें तो राई या फिर जीरा, अगर आप चाहें तो यहाँ पर थोड़े से करी पत्तों को भी बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़ों में डाल, काट कर डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर सिर्फ जीरा और राई का इस्तेमाल किया है और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो ही रखा है। जो मिश्रण हमने बनाया था वो अब हम इसमें ऐड कर देंगे। लो फ्लेम पर इस तरह से लगातार चलाते हुए हमें इसे पकाना है। मैक्सिमम आपको पाँच मिनट लगेंगे और आप देखेंगे ये जो मिश्रण है हमारा गाढ़ा होने लगा है और थोड़ी देर के अंदर ये इतना अच्छे तरीके से गाढ़ा हो जाएगा, जैसे कि आटा कैसे लगकर तैयार हो जाता है, बिल्कुल ये वैसा बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए आप, बिल्कुल अच्छे तरीके से ये थिक हो चुका है, साथ ही इसने कढ़ाई भी छोड़ दी है। ये देखिए परफेक्टली रेडी हो चुका है। तो अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम बंद करेंगे और दो मिनट के लिए इसे थोड़ा छोड़ देंगे क्योंकि इस स्टेज पर ये बहुत ज़्यादा गर्म है। तब तक हम यहाँ पर कोई भी मोल्ड या फिर कोई भी प्लेट को ग्रीस कर लेंगे। ग्रीस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जब ये नाश्ता हम डीमोल्ड करते हैं तो इसे निकालने में काफ़ी आसानी होती है। ऑयल लगाकर आप अच्छे तरीके से चारों ओर से ग्रीस कर लें और फिर इस नाश्ते को हम इसमें ऐड कर लेंगे। दोस्तों इसे बनाना बहुत ही आसान है, बट लास्ट में जब आप इसका रिज़ल्ट देखेंगे ना तो आपका दिल खुश हो जाएगा और बच्चों के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा स्पेशल रेसिपी होगी, ये मेरी गारंटी है। आप देख सकते हैं किस तरह से बिल्कुल आटे के फॉर्म में ये सेट हो चुका है। जब ये गर्म हो उसी स्टेज पर हमें इसे शेप देनी है। अगर ये ठंडा हो जाएगा तो फिर इसे शेप देना पॉसिबल नहीं होगा। तो जब ये गर्म होगा उसी स्टेज पर आप इसे प्लेट में फैला दें या फिर किसी भी मोल्ड पे या किसी सरफेस पर फैलाकर इसे शेप में सेट कर लें। अब यहाँ पर हम इसे एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे ज़्यादा देर के लिए भी रख सकते हैं। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो यहाँ तक काम करके इसको कवर करके आप फ्रिज में भी रख सकते हैं रात भर। सुबह बस आप इसे कट कीजिए और बच्चों को फ्राई करके दे दीजिए। अगर हमारे घर में कोई मेहमान आने वाले हैं ना तो यहाँ तक आप काम करके रख सकते हैं और लास्ट में बस इसे फ्राई करना है। तो ये रेसिपी इसलिए भी बहुत ख़ास है कि काफ़ी ज़्यादा टाइम बचाती है और बहुत ही ज़्यादा यूनिक बनकर तैयार होती है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर आधे घंटे के लिए इसे छोड़ा है, तब तक छोड़ेंगे जब तक ये अच्छे से ठंडा ना हो जाए। उसके बाद आप देख सकते हैं कितनी आसानी से इसके पीसेस बाहर आ रहे हैं। आप जिस भी शेप में चाहें इसे कट कर सकते हैं, ट्रायंगल्स बना सकते हैं, सर्कल्स में भी चाहें तो आप इसे कटोरी से कट कर सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। मैंने यहाँ पर इस तरह से इसके स्क्वायर्स बनाकर रेडी कर लिए हैं और आप इन स्क्वायर्स को भी बनाकर कट कर कर किसी भी एयर टाइट कंटेनर में फ्रीज़र में रखेंगे ना तो एक हफ्ते तक बड़े आराम से आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। जब मन करे तब आप इसे फ्राई कर लीजिए। अब मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया था।
तेल अच्छा गर्म होगा इस बात का ध्यान देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई पर ही रखेंगे। जितनी भी देर हम इसे फ्राई करेंगे मीडियम से हाई फ्लेम पर या फिर सिर्फ हाई फ्लेम पर ही आपको इसे कुक करना है, क्योंकि ये अंदर तक बहुत अच्छे तरीके से कुक हैं। हमको बस बढ़िया सा क्रिस्प चाहिए। तो पहले यहाँ पर एक साइड से कुक होने देते हैं। जब भी अच्छे तरीके से अपना रंग चेंज करने लगेंगे ना, फिर ही हम इसे फ्लिप करेंगे। हमें इसे बार बार फ्लिप नहीं करना है। तो थोड़ी देर में आप देखेंगे बढ़िया सा सुनहरा सा रंग इनके ऊपर आ जाएगा। मैं आपको दिखाती हूँ। हमारे जो आलू हमने इसमें इस्तेमाल किया है ना, वो लच्छों के फॉर्म में इतने कमाल के लगेंगे इस रेसिपी में कि जो भी इसे खाएगा ना, आपसे इसकी रेसिपी डेफिनेटली पूछेगा। तो मैं आपको फाइनली दिखाती हूँ इसका कितना प्यारा सा रंग आ चुका है। बस इससे ज़्यादा अब हम इसे फ्राई नहीं करेंगे। तो अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। आप इसे हरे धनिए की चटनी के साथ सर्व कीजिएगा, इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा जाता है हरे धनिए की चटनी के साथ। आप यहाँ पर कोकोनट चटनी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं, टोमेटो केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। लास्ट में थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कीजिए और ये बनकर बिल्कुल तैयार है। मैं आपको दिखाती हूँ कितनी टेम्पटिंग ये दिख रही है, उससे बहुत ही ज़्यादा ये tasty है। इतनी क्रंची है ना कि बच्चों का तो इससे खाते वक्त ना रोक पाना बिल्कुल ही पॉसिबल नहीं होगा। तो आप एक बार इस रेसिपी को डेफिनेटली ट्राई करना, मुझे नीचे कमेंट्स में लिखकर बताना कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो पक्का लाइक करना, कोई सजेशन हो तो आप वो भी मुझे बता सकते हैं। अब मैं आपके साथ मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।